शादी पार्टियों में मिलने वाले चीले तो आपने ज़रूर खाए होंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बिल्कुल भी हैवी नहीं होते और बहुत ही टेस्टी चटनी के साथ वो सर्व होते हैं। तो चलिए आज हम भी बनाते हैं वही वाले चीले। Welcome back to my channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैंने एक बड़ा बाउल भर के बेसन लिया है, इसको ट्रांसफ़र कर दूँगी मैं एक बड़े बर्तन में। आप अपने हिसाब से बेसन ले सकते हैं कि आपको कितने चीले बनाने हैं। और मैंने ऐड करी है इसमें फोर टेबल स्पून सूजी, साथ ही मैं ऐड करा है इसमें वन टेबल स्पून नमक एंड वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर। इसमें हल्दी पाउडर हमें बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो एक अलग सा कड़वापन सा टेस्ट आ जाएगा। बिल्कुल हमें कलर के लिए, कलर को बैलेंस करने के लिए हमें हल्दी का powder one four table spoon ही डालना है और थोड़ा थोड़ा पानी लगा के हमें इसे स्मूथ सा बैटर तैयार करना है। अगर हम एक साथ इकट्ठा पानी ज़्यादा हम डाल देंगे तो स्मूथ सा बैटर नहीं रहेगा और उसमें लम्स बन जाएँगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी लगा के मैंने एक स्मूथ सा बैटर रेडी कर लिया है। देखिए बिल्कुल लम्स नहीं है, बिल्कुल लम्स फ्री बना है। और इसको एक डायरेक्शन में मैंने अच्छे से बहुत देर तक इसको फेंट लिया था। एंड इसको अब हम ढक के आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि सूजी भी है अच्छे से फूल जाए और बैटर हमारा अच्छे से रेस्ट कर ले। तो चलिए जब तक हम एक अपना चीले पे स्प्रिंकल करने के लिए एक टेस्टी सा मसाला बनाते हैं। तो मैं बिल्कुल कम मसाला बना रही हूँ, आप सारी चीज़ें अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे आठ से दस काली मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून मिर्च and one half table spoon नमक एंड हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने ब्लैक नमक, काला नमक लिया है और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी ली है। इन सब मसालों को हम क्रश कर लेंगे अच्छे से। मैंने बहुत ही कम मसाला बनाया है, आप अपने हिसाब से मसाला बना सकते हैं जितना आपको बनाने हैं चीले। तो मसाला हमारा रेडी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने चढ़ा दिया है इस गैस पे पैन और बिल्कुल हाई हीट पे, हाई फ्लेम पे हमें पैन को अच्छे से गरम कर लेना है। जो भी तवा है या डोसा का आपका पैन है, जो भी है, अच्छे से तेज़ गरम कर लेना है बिल्कुल हाई फ्लेम पे। इस पे नमक का मैंने पानी स्प्रिंकल करा है और इसको एक कपड़े से हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और फिर इसके, और फ्लेम हमें हाई ही रखनी है, बिल्कुल भी लो मीडियम हमें नहीं करनी है। एंड एक करछी हमने इस पर डाला है अपना बैटर। इसको राउंड राउंड करके इस तरीके से हम शेप दे लेंगे चीले की। और बिल्कुल हाई फ्लेम पे ही हमें ये सेकना है। ऐड करेंगे इसमें वन टेबल स्पून या उससे कम ऑयल। थोड़ा सा हमें ऑयल इसमें
तो थोड़ा सा ऑयल लगा के हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। चारों तरफ इसको गैस पे अच्छे से हम घुमा घुमा के सेक लेंगे ताकि कहीं से भी इसमें कच्चापन नहीं रहे और हर जगह से हमारा ये चीला सिक जाए। एंड वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें।
एंड बहुत स्पैचुला की हेल्प से बहुत ही इजीली ये चीला निकल जाता है, इतना कुछ इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आराम से निकल जाता है। ऐड करेंगे हम इसमें अपनी कोई भी वेजीज ऐड कर सकते हैं। मैंने ली है red and yellow bell pepper, साथ में ऐड करा है ग्रेटेड पनीर। एंड आप प्याज और जो भी आपको सब्जियाँ पसंद है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ग्रेटेड कैरेट भी आप ऐड कर सकते हैं। ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा स्प्रिंकल हमारा मसाला, जो हमने मसाला रेडी करा था। एक बार इस तरीके से आप चीले को आप ज़रूर बनाएं, ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बना था और बिल्कुल पार्टी वाला टेस्ट आया था, जैसे हम शादियों में पार्टियों में खाते हैं। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है, कितना अच्छा टेक्सचर आया है। सर्व करते हैं हम इसे इमली और गुड़ की चटनी के साथ। ग्रीन चटनी मैंने आज नहीं बनाई थी, तो मैं इसको इमली और गुड़ की चटनी के साथ ही इसको सर्व करूँगी। एंड ट्रस्ट मी, खाने में बहुत ही टेस्टी बना था और बिल्कुल शादी वाला जो चीले होते हैं उनका ही टेस्ट आया था। एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी से ज़रूर ट्राई करें। आप ग्रीन चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हैं एंड टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। एंड वीडियो को लाइक करना प्लीज़ ना भूलें। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned. Thank you.